स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन एक बार फिर से हाजिर हूं आप सभी के लिए लेकर के top 30 questions ESIC pharmacist exam के रिगार्डिंग। aiims pharmacist का एग्जाम लगा हुआ है, हमारे कई सारे फार्मासिस्ट के एग्जाम लगे हुए हैं, उसके रिगार्डिंग ये सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो शुरू करेंगे हम अपना आज का पहला क्वेश्चन। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है mild shampoos are prepared with. तो जो माइल्ड शैम्पू होते हैं उनको कैसे प्रिपेयर करते हैं आप बताएंगे, amphoteric solvents, sorry amphoteric surfactants, amphoteric surfactants के यूज़ से हम लोग माइल्ड शैम्पूज जो है प्रिपेयर कर लेते हैं, बना लेते हैं। तो mild shampoos are prepared with amphoteric surfactants. फिर क्वेश्चन नंबर 2 पे चलेंगे जाकर के, देखिए क्या कह रहा है, हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स। क्या कह रहा है, कह रहा है heterocyclic compounds are, heterocyclic compounds कैसे कंपाउंड्स होते हैं तो आप बताएंगे साइक्लिक कंपाउंड्स। सीधे सीधे जो ऑप्शन लिया गया था वहाँ पे, जो माना गया था क्वेश्चन पेपर में, उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ कि heterocyclic compounds are cyclic compound, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर के, कह रहा है कि देखिए क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, how many chromosomes are there in the human being. देखिए सिंपल क्वेश्चन है लेकिन प्रैक्टिस करने में क्या जा रहा है, तो 46 क्रोमोसोम्स, ठीक है ना, 46 chromosomes, how many chromosomes are there in the human being, 46 chromosomes या 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर के, क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है जाकर के, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 4, थोड़ा सा मैं इसको सेट कर लूँ क्वेश्चन को, काफ़ी लंबा क्वेश्चन है। तो क्या कह रहा है, हाँ ये देखिए अभी आपका ये क्वेश्चन जो है सेट है, ठीक है ना, अभी ये आपका क्वेश्चन जो है सेट है। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है as per drug and cosmetic act 1940 and rules 1945 which application form should be used to grant a license for manufacture of Ayurvedic and Unani drugs. देखिए आयुर्वेदिक एंड यूनानी ड्रग्स अगर आपको मैन्युफैक्चरिंग करनी है, वैसे क्या होता है अगर ये 24 number of forms is required for the manufacturing of any drugs, ठीक है ना। मैन्युफैक्चरिंग अगर आपको करनी है किसी भी ड्रग्स की तो 24 नंबर हम लोग फॉर्म भरते हैं, लेकिन यहाँ पे कह दिया गया कि manufacturing of Ayurvedic and Unani drugs, तो इसके लिए हम लोग कौन सा फॉर्म भरेंगे, 24D भरेंगे जाकर के, ठीक है ना। 24D जो है वो भरते हैं जाकर के फॉर्म नंबर 24D, किसमें, आयुर्वेदिक एंड यूनानी ड्रग अगर हमें मैन्युफैक्चर करनी है। यहाँ पे एक क्वेश्चन एक, एक किसी एक एग्जाम में आया था कि जो होम्योपैथी ड्रग्स हैं, होम्योपैथी ड्रग्स जो है उसको किस फॉर्म नंबर के तहत हम लोग बनाते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, तो उसके लिए होम्योपैथी ड्रग्स के लिए आ जाएगा 24A, है ना, form number 24A is for homeopathy, इतना याद करना है आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पे याद कर क्या करना है कि जो होम्योपैथी ड्रग्स है उसके लिए फॉर्म नंबर 24A fill करेंगे और आयुर्वेदिक और जो यूनानी ड्रग्स हैं उसके लिए 24D हम लोग फिल करेंगे जा करके। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जा करके, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि calcitonin is secreted by, calcitonin कहाँ से सिक्रीट आउट होता है, तो आप बताएंगे जाकर के थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड से सिक्रीट आउट होता है हमारा क्या, कैल्सीटोनिन हार्मोन्स। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, कह रहा है small pox vaccine is a, small pox vaccine is a, तो आप बताएंगे small pox vaccine is a viral vaccine, ठीक है ना, वायरल वैक्सीन होती है स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, देखिए क्या कह रहा है हमारा अगला क्वेश्चन, कह रहा है sound can not travel in, sound कहाँ नहीं ट्रेवल कर सकता है, ये थोड़ा सा जनरल साइंस का क्वेश्चन है, तो आप बताएंगे वैक्यूम, वैक्यूम में साउंड जो है ट्रेवल नहीं कर सकता है। फिर क्वेश्चन नंबर एट की तरफ बढ़ेंगे जाकर के, देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एट, ये भी क्वेश्चन काफ़ी लंबा है, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि as per the changes made in the Hatch Waxman Act how many months stay will be permitted in case of those patents listed in the orange book, ठीक है ना। ये सीधे सीधे आपको देखना है कि as per the changes made in the Hatch Waxman Act how many months stay will be permitted in case of those patents listed in the orange book, तो सीधे सीधे आपको आंसर करना है थर्टी मंथ्स, ठीक है ना, थर्टी मंथ्स, ठीक है, थर्टी मंथ्स आप आंसर करेंगे जाकर के। देखिए कुछ नए क्वेश्चंस आपको मिलेंगे और इन्हीं नए क्वेश्चंस पे आपको काम करना है। जो सरल क्वेश्चंस हैं वो आपको आते हैं, नहीं आते हैं एक बार में याद हो गए, लेकिन जो टफ क्वेश्चंस हैं ये सारे क्वेश्चंस किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, सिनोनियम्स फॉर इंडियन स्क्विल। देखिए इंडियन स्क्विल्स का सिनोनियम्स क्या है, तो इंडियन स्क्विल्स का सिनोनियम्स जो होता है वो हमने पढ़ा था पहले, सबसे पहले अर्जीनिया, ठीक है ना, Urginea is the synonyms of Indian squill, ठीक है ना। लेकिन अभी क्या है, अभी यहाँ पे आपको जो है नया ऑप्शन मिलेगा जाकर के, सी ओनियन मिलेगा जाकर, क्या मिलेगा, सी ओनियन। तो synonyms for Indian squill is sea onion. फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर, क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है जाकर, कह रहा है what is the SI unit of wavelength, wavelength की एसआई यूनिट्स क्या है, तो आप क्या बताएंगे जाकर के, वेवलेंथ की मीटर्स होती है, एसआई यूनिट क्या होती है, मीटर। तो what is the SI unit of wavelength, आप बताएंगे मीटर। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखिए क्या कह रहा है, convecting mixing is also called as, जो कॉन्वेक्टिंग मिक्सिंग है, कौन सी mixing, convecting mixing is also called as macro mixing. क्या कहेंगे जाकर के, मैक्रो मिक्सिंग। कॉन्वेक्टिंग मिक्सिंग को क्या कहते हैं, मैक्रो मिक्सिंग। अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे देखो चल रहे हैं हम लोग, क्या कह रहा है जाकर के, कह रहा है बीसीजी वैक्सीन, पता होगा BCG vaccine is a bovine strain of alive bacterial, है ना, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो सीधी सी बात है, जिंदा बैक्टीरिया होता है जाकर के, और एम बोविस से डिराइव्ड होता है, कहीं कहीं इस ये नाम भी दे देता है किस किससे डिराइव होता है, तो एम बोविस से, है ना। तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस से हम लोग बीसीजी वैक्सीन जो है तैयार करते हैं, बैसिलस कॉल्मिटी गुएरिन, ठीक है ना।
फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलेंगे जाकर के, क्या कह रहा है कि the sum of kinetic and potential energy of an object is its total. तो कह रहा है जब आप जोड़ देंगे काइनेटिक एनर्जी को प्लस पोटेंशियल एनर्जी को, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी को अगर आप लोग ऐड कर देंगे तो ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ बन जाएगा जाकर के, क्या बन जाएगा, मैकेनिकल स्ट्रेंथ, ठीक है ना। अब आपसे कह दिया जाएगा कि जी जो पौधे की जड़ें होती हैं, जो roots of plants provide mechanical strength to the plant, जो रूट्स होती हैं पौधे की जो जड़ होती हैं वो पौधों को मैकेनिकल यानी यांत्रिक मदद देती हैं जाकर के, जिससे वो पौधे गिरते नहीं हैं तेज हवा में, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे चलना है जाकर के, क्या कह रहा है कि commonly used spice clove is obtained from, कह रहा है कॉमनली यूज्ड स्पाइस, जो स्पाइस मसाले जो होते हैं clove is obtained from, clove का मतलब लौंग, ये फ्लावर बड से मिलता है जाकर के। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई सारे एग्जाम्स में आया है, तो इसको तो याद ही कर लीजिए आप लोग, ठीक है ना, इसको याद ही कर लीजिए। Commonly used spice clove is obtained from flower bud. Question number fifteen पे चलना है, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है in stomach the stimulation vagal that increase the gastric acid due to, in stomach the stimulation vagal that increase the gastric acid due to, तो आपको बताना है M three receptor, M three receptor की वजह से जो है इंक्रीज हो जाता है गैस्ट्रिक एसिड का स्टिमुलेशन, है ना। इन स्टोमे इन स्टोमक पेट में stimulation vagal that increase the gastric acid and due to M three receptor, M three receptor की वजह से। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे चलें, उसके पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा हो, क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे इस चैनल यूट्यूब, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, देखिए क्या कह रहा है अगले क्वेश्चन हमारा, कह रहा है statistical procedure, statistical procedure to detect the difference existing in between two or more sample. कह रहा है स्टेटिस्टिकल प्रोसीजर जो होता है टू डिटेक्ट, डिटेक्ट करने के लिए डिफरेंसेस जो कि बिटवीन टू और मोर सैंपल, जो दो सैंपल्स या दो से ज़्यादा सैंपल्स के बीच में चाहिए होता है, तो आ जाएगा ANOVA, A N O V A, ठीक है ना। Statistical procedure to detect the difference existing in between two or more sample, ANOVA, ठीक है ना, एनोवा। एनोवा का यहाँ पे फुल फॉर्म क्या होगा जाकर के, एनालिसिस ऑफ वेरिएंस, ठीक है ना। एनोवा का फुल फॉर्म क्या होगा, analysis of variance, analysis of variance. तो statistical procedure to detect the difference existing in between two or more sample, ANOVA, analysis of variance, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है कि electroducible substance can be determined by, जो इलेक्ट्रोड्यूसिबल सब्सटेंस होते हैं उनको कैसे डिटरमाइन करते हैं जाकर के, तो आप बताएंगे जाकर के एम्पीरियोमेट्री, एम्पीरियोमेट्री से हम लोग इलेक्ट्रोड्यूसिबल सब्सटेंस को डिटरमाइन कर लेते हैं। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है, aspirin should be used with caution.
एस्प्रिन को हमें इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन इसकी कई सावधानियाँ होती हैं। तो उन सावधानियों में क्या होता है जाकर के कि जो अस्थमैटिक पेशेंट होते हैं जाकर के, अस्थमैटिक पेशेंट को एस्प्रिन का जो है इस्तेमाल बहुत ही सोच समझ करके करना चाहिए। तो aspirin should be used with caution asthma, asthmatic patient जिसको अस्थमा की दिक्कत है उसको एस्प्रिन का यूज बहुत ही सोच समझ करके करना चाहिए। उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है buffers are added in the sterile product to maintain. जो भी स्टेराइल प्रोडक्ट होते हैं उसमें हम लोग बफर्स को डालते हैं, और बफर्स का डालने का मतलब क्या होता है, जो एसिड और बेस के बीच में संतुलन बना ले जा करके, ठीक है ना, एसिड और बेस के बीच में संतुलन बनाने वाले जो केमिकल होते हैं उनको क्या कहते हैं, बफर कहते हैं। अगर एसिडिक है तो उसको थोड़ा सा बेसिक कर देगा, ज़्यादा बेसिक है तो उसको एसिड में कन्वर्ट करेगा, हल्का सा एसिडिक करेगा जा करके, यानी बीच का रखेगा, ठीक है ना। तो पीएच वैल्यू क्या बीच में रखता है, पीएच वैल्यू करता है जा करके। Buffers are added in the sterile product to maintain pH value, ठीक है ना। पीएच वैल्यू ही तो होती है एसिडिक और बेसिक, बोले इसका पीएच जो है, पीएच वैल्यू इसकी एसिडिक है, ठीक है ना, और इसकी पीएच वैल्यू जो है बेसिक है। तो इन दोनों को जो है कंट्रोल करने के लिए हम लोग बफर डालते हैं, ना ही ज़्यादा एसिड की मात्रा हो पाएगी, ना ही ज़्यादा बेस की मात्रा हो पाएगी, केमिकल चेंजेस से बचने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे चलेंगे जाकर के, कह रहे हैं इंडिकेट द प्रॉब्लम। देखिए क्या कह रहा है, indicate the problem of which one और two large dose of about fifty M L are given in a single dose container known as. देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन आपका गलत प्रिंट हुआ है, यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगा जा करके, है ना। इंडिकेट, अब यहाँ पे आप क्वेश्चन चूँकि जा चुका है तो यहाँ पे आपको ये समझना है, क्वेश्चन ये कह रहा है कि होता क्या है कि जनरली हम चीज़ें जो है सिंगल डोज में नहीं देते हैं, है ना, मल्टीपल डोज में देते हैं। जनरली चीज़ें मल्टीपल डोज में देते हैं। जैसे कोई हमारा सिरप है, ठीक है ना, तो उस सिरप को हम लोगों ने, या कोई सोल्यूशन है, उस सोल्यूशन को हम लोगों ने किसी बच्चे को या किसी पेशेंट को हमने कहा कि इसको सुबह दोपहर शाम देना है, ठीक है ना, अलग अलग डोज दे दिए, छोटे छोटे डोज में दे दिया। लेकिन जनरली अगर हम उसको एक ही डोज देते हैं जाकर के, तो उसको क्या कहते हैं जाकर के फिफ्टी एम एल का केवल अगर सिंगल डोज देते हैं तो उसको कहते हैं ड्रॉट्स, ठीक है ना। फिफ्टी एम एल का अगर कोई सिंगल डोज देते हैं तो उसको कहते हैं ड्रॉट्स। और अगर हम लोग इसी फिफ्टी एम एल को चार पाँच पार्ट में डिवाइड कर दें, मान लीजिए पाँच पार्ट में डिवाइड कर दिया दस दस एम एल करके, ठीक है ना, तो ये अलग अलग डोज हो गया जा करके। लेकिन जब इसी पूरे फिफ्टी एम एल को एक साथ देना हो तो इसको क्या कह देंगे, ड्रॉट्स कह देते हैं जा करके, ठीक है ना। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ चलेंगे जाकर के, कह रहा है Entamoeba histolytica belongs to the class of. Entamoeba histolytica किस क्लास से बिलोंग करता है, तो आप बताएंगे प्रोटोजोआ। ये प्रोटोजोआ होता है जाकर के, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका अमीबियासिस कर देता है, पेट में अमीबियासिस कर देता है जाकर के, डिसेंट्रिकल प्रॉब्लम कर देता है जाकर के।
और इसको कहते हैं प्रोटोजोआ। तो प्रोटोजोआ जो होता है वो बिलोंग करता है एंटअमीबा हिस्टोलिटिका से, है ना, या एंटअमीबा हिस्टोलिटिका बिलोंग्स करता है प्रोटोजोआ से, सॉरी एंटअमीबा हिस्टोलिटिका बिलोंग करता है प्रोटोजोआ से, प्रोटोजोआ की कैटेगरी से। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर, कह रहा है what compound is present in ashwagandha. Ashwagandha में कौन सा कंपाउंड होता है, तो आप बताएंगे स्टेरॉइडल लैक्टोन। स्टेरॉइडल लैक्टोन पाया जाता है अश्वगंधा में, अश्वगंधा में स्टेरॉइडल लैक्टोन पाया जाता है, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे जाकर के, कह रहा है सोडियम बाइकार्बोनेट, कह रहा है sodium bicarbonate is commonly known as, तो इसको क्या कहते हैं जाकर के, बेकिंग सोडा कहते हैं जाकर के। सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग कहते हैं बेकिंग सोडा। रेलवे फार्मासिस्ट के एग्जाम में पूछा गया था कि सोडियम बाइकार्बोनेट का सेकेंड नेम क्या है, तो आप बताएंगे बेकिंग सोडा। तो ये कैसे याद करेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट है तो बाई से बेकिंग कर दिया, ठीक है ना, और सोडियम बाइकार्बोनेट को बेकिंग सोडा कहते हैं, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्या कह रहा है जाकर के, कह रहा है symbol of the element caesium. तो सीजियम का सिंबल क्या होता है, तो आप बताएंगे सी एस होता है। सीजियम का सिंबल सी एस होता है, symbol of the element caesium C S होता है। 25 नंबर ऑफ क्वेश्चन क्या कह रहा है जाकर के, कह रहा है enamel is a constituent of, enamel किस चीज़ का कॉन्स्टिट्यूएंट है, तो आप बताएंगे जाकर के टीथ का, है ना। तो टीथ का कॉन्स्टिट्यूएंट होता है इनेमल। इनेमल जो होता है इसके बारे में एक चीज़ और जान लीजिए कि hardest part of the human body, human body का जो सबसे हार्डेस्ट पार्ट होता है वो होता है क्या, इनेमल होता है जाकर के, ठीक है ना। तो enamel is the hardest part of human body, ठीक है ना। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है, कह रहा है कि sigma minus method is used to determine, जो सिग्मा माइनस मेथड होता है इसका यूज़ किस में किया जाता है, किसको डिटरमाइन करने में किया जाता है, तो आप बताएंगे एलिमिनेशन रेट कांस्टेंट। जो हमारा एलिमिनेशन रेट है वो कांस्टेंट है, इसको डिटरमाइन करने के लिए सिग्मा माइनस मेथड का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 पे चलेंगे, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है under which schedule, under which schedule of GMP Ayurveda Siddha and for all Unani drugs are described. कह रहा है कि किस शेड्यूल के तहत हम लोग जो जीएमपी होता है good manufacturing practice of Ayurveda Siddha and for all Unani drugs के लिए होता है, तो हम लोग बताएंगे शेड्यूल टी आएगा जाकर के, क्या आ जाएगा जाकर के, S C H E D U, schedule T आएगा जाकर के आपका। शेड्यूल टी के तहत हम लोग गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस करते हैं आयुर्वेदिक, सिद्धा और यूनानी के लिए, ठीक है ना। और वैसे क्या होता है जाकर के कि एलोपैथी के लिए तो शेड्यूल यम आता है जाकर के एलोपैथी के लिए गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर हम लोग अब 28 पे चलेंगे, क्या कह रहा है, कह रहा है lignans are the constituents of, lignans किसका कॉन्स्टिट्यूएंट है, किसका पार्ट है, तो आप बताएंगे फ्लैक्स सीड, फ्लैक्स सीड का पार्ट है हमारा लाइगेंस। तो lignans are the constituents of flax seed. Question number 29 पे चलेंगे जाकर के, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 29, कह रहा है according to drug and cosmetic act 1940 and rules 1945 the insulin preparation should be stored at temperature. कह रहा है इंसुलिन प्रिपरेशन, जो इंसुलिन होता है उसको किस टेम्परेचर पे स्टोर करना चाहिए, तो आप बताएंगे जा कर के below 1 degree Celsius, below 1 degree Celsius. देखिए इंसुलिन का जो स्टोरेज टेम्परेचर है ये अलग-अलग एग्जाम्स में अलग-अलग तरीके से इसको हम लोगों ने कैरी किया हुआ है या आयोग ने अपने अपने हिसाब से अंतर इसका जो आंसर है वो माना है। तो जैसे कि रेलवे ने क्या माना है, तो रेलवे ने कहा कि बिलो 1 डिग्री सेल्सियस, और जो दूसरे एग्जाम्स हैं उसमें क्या कहा गया है कि 2 टू 8 डिग्री सेल्सियस, मतलब ये बोला गया है कि 2 से 8 डिग्री सेल्सियस के बीच में आप इंसुलिन स्टोर कर सकते हैं। रेलवे ने इसको 1 डिग्री सेल्सियस के, अ, नीचे माना है, ठीक है। जो स्टेट फार्मासिस्ट के एग्जाम होते हैं उन्होंने 2 टू 8 डिग्री सेल्सियस भी माना है, लेकिन अभी आपको यही मानना है 1 डिग्री सेल्सियस, जो भी ऑप्शन मिले उसके हिसाब से चलना है। फिर क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ चलेंगे जाकर के, जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, for the preparation of cod liver oil emulsion the ratio of oil water gum required. कह रहा है कि कॉड लीवर ऑयल का अगर आप इमल्सन बनाते हैं तो आपको किस रेशियो में ऑयल वाटर और गम की रिक्वायरमेंट है, तो आप बताएंगे फोर टू वन, यानी four ratio two ratio one, चार दो एक के रेशियो में ऑयल वाटर गम चाहिए होता है कॉड लीवर ऑयल का इमल्सन बनाने में। अगर हम इमल्सन बना रहे हैं कॉड लीवर ऑयल का तो आपको 4 2 1 के रेशियो में ऑयल वाटर और गम चाहिए होगा। तो देखिए ये तो थे दोस्तों हमारे आज के 30 क्वेश्चन, ठीक है। इसके अलावा 3-4 क्वेश्चन और एक्स्ट्रा हैं, उनको भी देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 31 क्या कह रहा है जाकर के, type third of drug master file gives information about. कह रहा है जो टाइप थर्ड होता है ड्रग मास्टर फाइल का वो गिफ्ट देता है, यानी इन्फॉर्मेशन किसके बारे में देता है, पैकेजिंग मटेरियल के बारे में। तो यहाँ से आप याद कर लीजिए कि type third of drug master file, drug master file का जो टाइप थर्ड है वो किसके बारे में जानकारी देता है, पैकेजिंग मटेरियल के बारे में। फिर क्वेश्चन नंबर 32 पे चलते हैं। कह रहा है G protein coupled receptor, G protein coupled receptor is आ जाएगा इंसुलिन। तो a bundle of 7 alpha helix, G protein coupled receptor क्या होता है, a bundle of 7 alpha helix, है ना। जी प्रोटीन कपल्ड रिसेप्टर इसका क्या होता है, a bundle of 7 alpha helix. फिर क्वेश्चन नंबर 33 पे चलेंगे जाकर के, कह रहा है adsorption of I R radiation by molecules cause changes in, adsorption of I R radiation, infrared radiation by molecules cause changes in, तो आप बताएंगे वाइब्रेशनल एनर्जी, वाइब्रेशनल एनर्जी में चेंजेस हो जाते हैं। Adsorption of I R radiation by molecules cause changes in vibrational energy, सीधे सीधे रट लीजिए। तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। हम आपके लिए इसी तरीके से जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का कलेक्शन है वो लाते रहेंगे। करना आपको ये है कि वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों तक शेयर करना है। Thanks for watching the video, thank you so much.